Hello friends, welcome back to my channel tasty cooking corner nine. आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी सा पिंक और रेड रोजेट का ये strawberry cake, जो बनाने में बहुत ही बहुत इजी है और खाने में बहुत ही सुपर टेस्टी बनेगा। बहुत ही आसानी से हम इसे घर में बना सकते हैं और अपने लव्ड वन को देने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप अपने लव्ड वन को ये बहुत ही अच्छे से इजीली बना के गिफ्ट कर सकते हैं। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं आसान सी recipe को। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है। आज हम फ्रेंड्स इसका जो स्पंज है वो एग से बनाएंगे। मैंने इससे पहले एगलेस केक बना के बताया है आपको। आज हम बना रहे हैं एग के साथ। तो यहाँ पे मैंने पहले ले लिया है एक कप मैदा। अब एक कप मैदे से हम दो चम्मच मैदे को कम कर लेंगे, यानी कि दो टेबलस्पून मैदा हम इसमें से निकाल लेंगे। और दो टेबलस्पून मैदा निकालने के बाद हम इसके अंदर दो टेबलस्पून यानी इसी चम्मच से दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर इसमें ऐड कर देंगे। मतलब टोटल ये एक कप मैदा हो जाएगा, जिसके अंदर से दो कप हमने सॉरी दो चम्मच मैदा निकालने के बाद सेम चम्मच से हम कॉर्नफ्लोर ऐड कर देंगे। तो ये पूरा कंप्लीट वन कप हो जाएगा मेजरमेंट से। अब इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड कर देंगे। और बस अब बेकिंग पाउडर ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे से मिला के चार से पाँच बार इसे छानना है। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे छान रही हूँ। ऐसे एक नीचे कोई भी बर्तन लेके उस पर आप ये चालनी को रख के ऐसे सारा फ्लोर इस पर डालिए और इसे बहुत ही अच्छे से चार से पाँच बार उलट पलट के छान लीजिए। तो ऐसा करने से क्या होगा ना, केक को हमारे फूलने में बहुत मदद मिलती है। ऐसा करने से केक बहुत super soft बनता है और बहुत ही ज़्यादा फूलता है, बहुत ही अच्छा बनता है, सॉफ्ट बनता है, स्पॉन्जी बनता है, मॉइस्ट बनता है। तो ये स्किप बिल्कुल भी हमें ये जो प्रोसेस है इसे स्किप नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे छान रही हूँ। तो यहाँ पे अभी मैंने दो बार इसे छान लिया है। अब इसी तरीके से मैं इसे तीन बार और छान लूँगी और उसके बाद हम आगे की प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। तो अब चार से पाँच बार छान लिया है हमने हमारे ये ड्राई इंग्रेडिएंट को और अब हम इसे उठा के साइड में कर लेंगे। तो अब चलते हैं केक पैन की तरफ। तो यहाँ पे मेरे पास छः इंच का पैन नहीं है, केक टिन, तो मैंने यहाँ पे एक बड़ी सी भगोनी ली है। इसके अंदर हम एक से आधा चम्मच तेल डाल के बहुत ही अच्छी तरीके से इसे ग्रीस कर लेंगे। सारे इसके बेस पे और आजू बाजू की साइड को बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रीस करने के बाद हम इस पर एक सर्कल इसी का छः इंच का बटर पेपर लगा के, बटर पेपर लगाने के बाद भी उसके ऊपर बहुत ही अच्छी से एक ब्रश मार लेंगे ऑयल का। आप ऑयल की जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा सॉफ्ट बटर भी आप लगा के ग्रीस कर सकते हैं। और बस ये हमारा केक टिन रेडी है। अब मैंने यहाँ पे तीन अंडे लिए हैं, जिसको मैंने तोड़ के एग वाइट और एग येलो को अलग कर लिया है। तो ये तीन अंडों की सफ़ेदी है, यानी कि एग वाइट है। इसे अभी हमें बहुत ही अच्छे से बीट करना है। तो मैंने ये नंबर वन की स्पीड से स्टार्ट किया है और इसे नंबर थ्री तक ले जाऊंगी बीट करते हुए। ये बीट करने के बाद एक बहुत ही स्मूथ टेक्सचर में हमें इसे लेके आना है, जब तक कि इसमें से एक सॉफ्ट पीक ना निकल आए। ये बिल्कुल व्हिप क्रीम की तरह बन के इसका टेक्सचर रेडी हो जाएगा। तो इतना हमें इसे बीट करना है, मतलब तकरीबन तीन मिनट से ढाई मिनट लगेंगे हमें इसे बीट करने में। तो मैं यहाँ पे आ, इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो हैंड ब्लेंडर से भी बीट कर सकते हैं, पर उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। तो अभी मैंने बीच में इसे थोड़ा सा आ, सेमी जब ये सेमी सॉफ्ट हो गया सेमी कंसिस्टेंसी में आ, आ गया तो उसके बाद मैंने यहाँ पे इसे रोक के इसके अंदर एक चम्मच मैंने यहाँ विनेगर ऐड किया है। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप एक नींबू का रस भी इसमें ऐड कर सकते हैं एक से डेढ़ चम्मच। तो विनेगर ऐड करने के बाद अब हम इसे स्पीड बढ़ा के इसे बहुत ही अच्छे से बीट कर लेंगे ताकि इसकी कंसिस्टेंसी एकदम व्हिप क्रीम की तरह बन जाए। सॉफ्ट पीक आने तक हमें इसे अब बीट करना है। अब मैंने यहाँ पे आधा कप प्लस दो चम्मच पिसी हुई चीनी ली है मतलब शुगर पाउडर। तो इसे मैं बीच बीच में बीच बीच में इसमें ऐड करते जाएँगे और बीट करते जाएँगे। तो हमें इसे बीटिंग प्रोसेस में ही शुगर को ऐड करना है। तो ध्यान रहे कि हमें एक साथ नहीं ऐड करना है थोड़ा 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 ऐड करेंगे और बीट करेंगे। तो इसी तरीके से मैं सारी शुगर एक साथ इसमें धीरे धीरे ऐड कर दूँगी थोड़े थोड़े देर में बीच बीच में और बीट करती जाऊँगी। तो ध्यान रहे कि मैंने यहाँ पे अस्सी ग्राम शुगर का यूज़ किया है। चीनी शुगर पाउडर का। तो सिंपली आप घर की नॉर्मल शुगर को अगर मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे और उसे छान लेंगे तो ये केक बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है, रेडी है। तो इसी तरीके से अब हमारे ये जो हमारे एग वाइट है, हम शुगर को ऐड करके इसे रेडी कर लेंगे, बहुत ही अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे स्मूथ सॉफ्ट पीक आने तक। तो फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट बीट करने के बाद आप देख सकते हैं एग वाइट इस तरीके से सॉफ्ट पीक में बदल गई है। एकदम इसमें से सॉफ्ट पीक आ रहे हैं, बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर में ये बन के तैयार हो गया है। अब इस स्टेज पे हम यहाँ पे ऐड करेंगे हमारे तीन एग येलो जो हमने साइड में निकाल के रखे थे। हल्के हल्के हाथ से हम इसमें डालेंगे और फिर इसे ऐड करने के बाद भी हम इसे बीट करेंगे और साथ ही साथ इसमें हम एक चौथाई चम्मच नमक यानी कि पिंच भर नमक भी ऐड करेंगे। इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस इसे डाल के हम इसे और बीट करेंगे एक मिनट के लिए। तो बस ये बहुत ही अच्छी तरीके से बीट हो गए। अब हम इसे साइड में रख देंगे और नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ़ बढ़ते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है। इसके अंदर हम दो टेबलस्पून यानी कि दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। तो कोई भी ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं, बस वो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला ना हो, यानी कि जैसे कि सरसों का तेल या जिसमें से बहुत हार्ड खुशबू आती हो, ऐसा तेल हमें यूज़ नहीं करना है। बिल्कुल नॉर्मल रेगुलर ऑयल यूज़ करेंगे जिसमें कोई फ्रेगरेंस या कोई किसी भी तरीके का स्मेल ना आ रहा हो। और उसी के साथ वही चम्मच से हम दो चम्मच इसमें नॉर्मल टेम्परेचर का, रूम टेम्परेचर का मिल्क ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं दो से ढाई चम्मच इसके साथ मिल्क भी डाल रही हूँ। उसी के साथ हम इसके अंदर एक से half table spoon vanilla essence add करेंगे। तो मैंने यहाँ पे वनीला एसेंस डाल दिया है आधा चम्मच। और बस अब सारे वेट इंग्रेडिएंट्स को हम बहुत ही अच्छी तरीके से चम्मच से मिला लेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स एक दूसरे से बहुत ही अच्छे से मिल जाए, ऑयल, दूध और वनीला एसेंस। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे मिक्स कर रही हूँ। हल्के हल्के हाथ से एकदम फेंटते हुए इन्हें मिला लेना है। और बस इन सारे मिश्रण को हमें, हमने जो एग वाइट तैयार किया था उस मिक्स में हमें इसे डालना है। तो हल्के हल्के हाथ से अब हम इसे एग वाइट वाले मिक्सचर में डालेंगे और फिर से इसे हमें एक मिनट के लिए बीट करना है। तो आप देखिए मैं किस तरीके से हल्के हाथ से डाल रही हूँ और अब बस एक मिनट के लिए इसे बीट कर देंगे हम। सारे वेट इंग्रेडिएंट्स बहुत ही अच्छी तरीके से बीट हो गए हैं, तैयार हो गए हैं। अब बारी है ड्राई इंग्रेडिएंट्स और वेट इंग्रेडिएंट्स को एक साथ मिक्स करने की। तो जो हमने पाँच बार मैदे और बेकिंग पाउडर को छान के रखा था, उसे हम हल्के हल्के हाथ से धीरे धीरे सारे फ्लोर को वेट व हमारे इंग्रेडिएंट में ऐड करेंगे और इसे बहुत ही अच्छी के तरीके से चम्मच से हल्के हल्के हाथ से बन, मिला लेंगे ताकि सारे वेट इंग्रेडिएंट्स और ड्राई इंग्रेडिएंट्स एक दूसरे के साथ मिल जाए और एक बैटर में बदल जाए। तो आप देख सकते हैं सारे इंग्रेडिएंट्स एक दूसरे के साथ मिल गए हैं और यहाँ पे एक बैटर बन के तैयार हो गया है। लेकिन अभी इसके अंदर कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी गुठलियाँ आपको नज़र आ रही है, थोड़े से बबल्स जो है। तो अभी इसे हम एक बार हैंड ब्लेंडर से एक मिनट के लिए चला लेंगे, बीट कर लेंगे और बस फिर ये हमारा बैटर रेडी हो जाएगा। तो बैटर को बीट करने से पहले हम हमारे होममेड ओवन को तैयार कर लेते हैं। तो मैंने एक बड़ा सा पतीला भगोना ले लिया है, इसे एकदम लो फ्लेम पे गैस पे लगा दिया है। इसके अंदर एक स्टैंड रख देंगे। अगर स्टैंड नहीं है आपके पास तो कोई भी एक प्लेट भी रख सकते हैं या फिर चूल्हे पे जो गैस पे का स्टैंड होता है वो भी आप रख सकते हैं। और बस इसे 10 मिनट के लिए हम एकदम लो फ्लेम पे प्री हीट करने के लिए होने के लिए रख देंगे ढक के। और उतनी देर में हम यहाँ पे हमारा ये जो बैटर हमने रेडी किया है इसे एक मिनट के लिए बहुत ही अच्छी तरीके से बीट कर लेते हैं ताकि एक स्मूथ बैटर बन के रिबन कंसिस्टेंसी का बैटर बन के रेडी हो जाए। तो केक बैटर हमारा यहाँ परफेक्टली बन के रिबन कंसिस्टेंसी में तैयार है। अब बस हम ग्रीस किए हुए पतीले में इसे हल्के हाथ से ट्रांसफ़र कर देंगे केक बैटर को और तीन से चार बार इसे बहुत ही अच्छे से टैप कर लेंगे ताकि एयर बबल्स निकल जाए। और हमारा अवन भी बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। अब बस केक टिन को इसमें डाल के तीस से चालीस मिनट के लिए हम इसे बेक होने के लिए छोड़ देंगे। तो तीस से चालीस मिनट बाद मैंने इसे चेक किया तो आप देख सकते हैं ये टूथपिक से हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो केक हमारा बन के बिल्कुल तैयार है। सेंटर में मैंने यहाँ पे टूथपिक ऐड किया है तो आप देखिए एकदम क्लीन निकल के आई है, यानी कि हमारा केक परफेक्टली बेक हो गया है। अब हम दो से ढाई घंटे के लिए केक को ठंडा होने देंगे और उसके बाद ही हम केक को डिमोल्ड करेंगे। तो आप देख सकते हैं केक दो घंटे के बाद ठंडा हो गया है। तो पहले हम चाकू से, हमारी नाइफ़ से केक के साइड्स में इस तरीके से डाल के ना इसके साइड्स छुड़ा लेंगे टिन से हल्के हल्के हाथ से, ये बहुत ही ईजीली निकल आते हैं। और बस फिर उसके बाद इस तरीके से केक टिन को उल्टा करके थोड़ा सा टैप करेंगे तो इजीली केक निकल के बाहर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल super soft एकदम स्पॉन्जी केक बन के तैयार हुआ है। बहुत ही इजीली बटर पेपर भी निकल के आ जाता है। देखिए आप एकदम इजीली बटर पेपर भी निकल के रिमूव हो गया है। आप देखिए केक का टेक्सचर कितना परफेक्टली बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल भी बटर पेपर पे ये चिपका नहीं है और एकदम मॉइस्ट बना है, कहीं से भी ब्रेक नहीं हुआ है। एकदम super soft स्पॉन्जी और एकदम फ्लफ़ी केक बन के तैयार हुआ है। एकदम ये स्पंज की तरह हिल रहा है। तो आप देखिए कि परफेक्ट मेज़रमेंट से आप एक परफेक्ट केक को बहुत ही इजीली घर में बेक कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पॉन्जी जालीदार केक बन के रेडी हुआ है। तो चलिए फिर ये आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा है वज़न में, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से बल्क हो रहा है। बहुत ही यमी और बहुत ही डिलीशियस, सुपर टेस्टी और सुपर ब्यूटीफुल केक बन के हमारा रेडी हो गया है बहुत ही ईजीली। तो चलिए फिर अब हम इसे कट करते हैं और इसकी आइसिंग की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा जो इसका ऊपर का अनइवन पार्ट है, जो हल्का सा ऊपर से निकल आया है, इसे हम कट कर लेंगे ताकि एक फ्लैट सरफेस हमें मिल जाए। तो आप देखिए इसके अंदर का टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल है। देखिए मैं आपको करीब से दिखाती हूँ, एकदम परफेक्ट बना है बिल्कुल भी इसमें आ, मतलब ऐसी कई बार केक में ना अगर कुछ ज़्यादा या कम हो जाए तो दानेदार केक होता है, मतलब चूरा चूरा निकलने लगता है। तो यहाँ बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आप देख सकते हैं एक भी केक का पार्ट निकला नहीं है, मतलब दाने भी नहीं निकल आ रहे। और अब बस हम इसे तीन लेयर्स में कट करेंगे। तो पहले हम ना एक नाइफ से इस पर एक मार्क लगा लेंगे। देखिए मैं किस तरीके से लगा रही हूँ। मैंने दो मार्क ऐसे लगाए हैं और ऐसे हल्के हल्के एक हाथ से एक शार्प नाइफ लेके ऐसे उसी निशाने के ऊपर हम चाकू को हमारे रख के हल्के हल्के हाथ से उसी डायरेक्शन में गोल गोल घुमाते हुए इस तरीके से कट कर लेंगे। तो बहुत ही इजीली हमारे केक के जो लेयर्स है वो कट के हमारे हाथ में आ जाएंगे। तो आप देखिए मुझे ज़रा भी दिक्कत नहीं हो रही है क्योंकि केक बहुत ही परफेक्टली बेक हुआ है। अदरवाइज़ अगर केक थोड़ा भी उन्नीस बीस होता है तो केक अंदर से ना टूटने लगता है। तो देखिए कितनी इजीली मैंने केक की एक लेयर काट ली है। उसी तरीके से अब मैं आपको दूसरी लेयर भी कट करके दिखाती हूँ। मतलब टोटल हम केक की तीन लेयर कट करेंगे। तो तीन लेयर का हम यहाँ पे एक strawberry cake बना रहे हैं। इसे भी मैं इसी तरीके से जो हमने मार्क किया था उसके ऊपर हाथ रख के हल्के हल्के हाथ से इसे घुमाते हुए कट कर लूँगी। तो ये यहाँ पे मैंने दूसरी लेयर भी कट कर ली है, बहुत ही इजीली कट हो गई है। आप देख सकते हैं ये दूसरी लेयर भी बहुत ही इजीली कट होके रेडी है। तो ये हमारे तीनों लेयर्स एकदम परफेक्टली कट हो गए हैं बिना किसी भी तकलीफ़ के, बिना परेशानी के। तो आप देखिए अब हम इसे असेंबल करेंगे। कितने इजीली परफेक्ट हमारे लेयर्स बन के रेडी है केक के। तो चलिए फिर अब फटाफट से हम इसे असेंबल करते हैं। तो केक बेस रेडी है हमारा। अब चलते हैं हम आइसिंग की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक चिल्ड बाउल लिया है और उसके अंदर हम डेढ़ कप व्हिपिंग क्रीम लेंगे। तो जो कप से हमने मैदा लिया था उसी कप से हम डेढ़ कप चिल्ड व्हिपिंग क्रीम लेंगे। तो यहाँ पे मैंने व्हिपिंग क्रीम को बारह घंटे पहले फ्रीज़र से निकाल के फ्रिज में रख दिया था, तो ये नॉर्मल कंडीशन में आ गई है अपने। तो ये एक कप और इसी कप से आधा कप और, यानी कि टोटल डेढ़ कप व्हिपिंग क्रीम का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे।
इलेक्ट्रिक ब्लेंडर की मदद से हम व्हिपिंग क्रीम को बहुत ही अच्छे से बीट करेंगे और एक इसको बहुत ही सॉफ्ट पीक आने तक बीट करते रहेंगे। तो ध्यान रहे कि जब हम बीट करना स्टार्ट करें तो एकदम लो स्पीड पे हम बीट करना स्टार्ट करेंगे। उसके बाद धीरे धीरे हम हमारे ब्लेंडर की स्पीड बढ़ाएँगे। तो सिर्फ दो मिनट से तीन मिनट के अंदर हमारी क्रीम परफेक्टली बन के रेडी हो जाएँगी। व्हिपिंग क्रीम एकदम परफेक्ट क्रीम बन के रेडी हो जाएगा आइसिंग के लिए। तो हल्के हल्के हाथ से इसी तरीके से हम बीट करेंगे, ब्लेंड करेंगे हमारी क्रीम को, व्हिपिंग क्रीम को और रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी व्हिपिंग क्रीम परफेक्टली बन के रेडी है, बिल्कुल आइसिंग करने के लिए तैयार है क्रीम। आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट पीक्स आ रहे हैं इसमें से। तो क्रीम को हमें इतना सॉफ्ट बीट करना है कि इस तरीके से अगर हम इस बाउल को पलटे तो क्रीम गिरेंगी नहीं। तो ये हमारी क्रीम परफेक्ट रेडी है, तैयार है। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक टर्न टेबल ले लिया है और उसके ऊपर एक प्लेट इस तरीके से पलट के रख दी है। अब थोड़ी सी क्रीम हम इसके ऊपर लगा लेंगे, व्हिपिंग क्रीम जो हमने बनाई है। इससे क्या होगा ना कि जो हमारा केक का बेस है वो इस पर चिपक जाएगा और अपनी जगह से हिलेगा नहीं जब हम इसे आइसिंग करेंगे। तो बस इस तरीके से हम ऐसे फैला लेंगे क्रीम को और इसके ऊपर हमारे केक की पहली लेयर हम रख देंगे। तो अब केक का बेस रखने के बाद सबसे पहले बारी है इसके ऊपर शुगर सिरप स्प्रेड करने की। तो दो चम्मच पानी के अंदर आप एक से डेढ़ चम्मच पिसी हुई चीनी मिला लीजिए तो शुगर सिरप हमारा बनके तैयार हो जाएगा। और बस इसी तरीके से एक छोटे चम्मच से या फिर ब्रश से आप इस तरीके से शुगर सिरप स्पॉन्ज के ऊपर अच्छी तरीके से स्प्रेड कीजिए ताकि बहुत ही अच्छे से जो हमारा केक है वो शुगर सिरप को ऑब्जर्व कर ले। तो शुगर सिरप लगाना बहुत ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है ना, केक लंबे टाइम तक बहुत मॉइस्ट रहता है, एकदम सॉफ्ट रहता है, मॉइस्ट रहता है। अगर अक्सर होता है हम जब केक फ्रिज में रख दें तो वो थोड़ा हार्ड हो जाता है, पर इसीलिए ना शुगर सिरप लगाने से आप केक फ्रिज में भी अगर काफ़ी टाइम तक रखो तो वो हार्ड नहीं रहेगा, मॉइस्ट रहेगा। अब हम इसके ऊपर हमारी व्हिपिंग क्रीम लगा लेंगे और पूरी तरीके से बहुत ही अच्छी तरीके से पूरे जो हमारा केक का लेयर है उससे बहुत ही अच्छे से व्हिप क्रीम से कवर कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने बहुत ही अच्छी तरीके से फर्स्ट लेयर को क्रीम से कवर कर लिया है। अब हम इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी क्रश लगाएंगे। तो मार्केट में बहुत प्रकार के स्ट्रॉबेरी क्रश आपको मिल जाएंगे, अलग-अलग ब्रांड्स के अवेलेबल होंगे। तो यहाँ पे जो गाढ़ा वाला होता है ना, ये बहुत ही टेस्टी होता है। तो मैंने यहाँ पे ये लिया है स्ट्रॉबेरी क्रश मालास का। तो बस मैं इसके ऊपर अभी ये तीन से चार चम्मच अच्छी तरीके से स्प्रेड कर दूँगी। और जो हमारा ऑफ स्पैचुला है जिससे हमने क्रीम लगाया था, उसी स्पैचुला से क्रीम के अंदर इस क्रश को मिलाते हुए बहुत ही अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी, फैला लूँगी। तो बस क्रश बहुत ही अच्छी तरीके से हमने अप्लाई कर लिया है। अब हम सेम प्रोसेस से सेकेंड लेयर भी अपने केक की लगा देंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, पहले शुगर सिरप, उसके बाद बहुत सारी व्हिपिंग क्रीम से हम पूरा हिस्सा कवर कर लेंगे केक का। और उसके बाद हम दो से तीन चम्मच स्ट्रॉबेरी क्रश डाल के बहुत ही अच्छे से क्रीम के अंदर उसे मिला लेंगे। और अब उसी तरीके से केक की थर्ड लेयर भी हम लगा देंगे और उसके ऊपर फिर शुगर सिरप स्प्रेड करके और यहाँ पे हम व्हिपिंग क्रीम थोड़ी कम भी लगाए तो चलेगा, क्योंकि अब हम बस सिर्फ केक को कवर करेंगे व्हिप क्रीम से, क्योंकि इसके बाद हम इसके ऊपर बहुत सारे व्हिपिंग क्रीम का यूज़ करके बहुत ही प्यारे प्यारे रोजेट बनाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप थोड़ा व्हिप क्रीम कम भी यूज़ किए तो चलेगा। तो अब हमें सिर्फ व्हिपिंग क्रीम से हमारे पूरे केक को कवर करना है, इसकी साइड से और इसके पूरे सरफेस पे। तो कोशिश करेंगे जितनी अच्छी हम फिनिशिंग दे सके उतनी अच्छी कोशिश करेंगे। तो सिर्फ स्पैचुला से तो फिनिशिंग देना पॉसिबल नहीं है, तो इस तरीके के स्क्रैपर मार्केट में बहुत ही इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। तो इस स्क्रैपर से हम इस तरीके से हमारे केक को घुमाते हुए एक बहुत ही अच्छा फिनिश देंगे ऊपर के सरफेस पे भी और इसके साइड्स को भी बहुत ही अच्छे से प्लेन कर लेंगे और ये बहुत ही इजीली हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कितने इजीली हमारे केक को एकदम फिनिशिंग मिल गया है, बहुत ही अच्छा सा। तो फ्रेंड्स केक ऑलमोस्ट हमारा पूरा तैयार हो चुका है, बहुत ही अच्छे से कवर हो चुका है, हमने आइसिंग कर ली है। अब हम केक को आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे और तब तक हम हमारे केक के डेकोरेशन की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा बाउल ले लिया है और इसके अंदर हम करीबन तकरीबन दो कप व्हिपिंग क्रीम को ले लेंगे और इसके अंदर हम रेड कलर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये जेल फूड कलर लिया है और इसे यूज़ करने के पहले हम बहुत ही अच्छे से शेक कर लेंगे। अमेज़ोन पे बहुत ही इजीली अवेलेबल है और मार्केट में भी ये आपको इजीली मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हमें डार्क रेड कलर चाहिए, तो ये सिर्फ दो या तीन ड्रॉप से डार्क कलर नहीं आएगा। यहाँ पे मैंने पाँच से छः ड्रॉप यूज़ किए हैं डार्क रेड कलर को बनाने के लिए। तो हल्के हल्के हाथ से हम स्पैचुला को इस तरीके से ऐसे दबाते हुए मिलाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा सा रेड कलर बन के तैयार हो जाएगा। ध्यान रहे कि बहुत ही स्पीड में हमें ऐसे चलाना नहीं है, इससे क्या होगा ना कि जो हमारी व्हिपिंग क्रीम है वो मेल्ट हो जाएंगी, थोड़ी सी ढीली पड़ जाएंगी, तो जब हम केक के ऊपर हमारे रोजेट बनाएंगे तो वो जल्दी से मेल्ट हो जाएंगे।
तो सेम प्रोसेस से मैंने यहाँ पे फिर से दो चम्मच और व्हिपिंग क्रीम ली है एक दूसरे बाउल में और इसके अंदर मैंने एक से दो ड्रॉप पिंक जेल कलर के डाले हैं और इसे भी हम हल्के हल्के हाथ से मिला के एक बहुत ही प्यारा सा पिंक कलर तैयार कर लेंगे। तो आपने देखा बहुत ही सुंदर रेड कलर बन के तैयार हुआ हमारा और ये बहुत ही प्यारा सा पिंक कलर भी बन के रेडी हो गया है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
अब बस एक ग्लास लेंगे और ग्लास के अंदर इस तरीके से पाइपिंग बैग को रख के इसके अंदर हम हमारी जो रेड व्हिप क्रीम है वो डाल देंगे। यहाँ पे मैंने दो स्टार नोज़ल का यूज़ किया है, एक छोटे और एक बड़े का। तो दोनों के लिए अलग-अलग मुझे स्टार नोज़ल लगे, इसीलिए सेम डिज़ाइन शायद नहीं रहेगा। और बस हल्के हल्के हाथ से इस तरीके से हमें रोजेट बनाने हैं, एक रेड एक पिंक, एक रेड एक पिंक, इस तरीके से बनाते हुए हमने पूरा ऊपर का सरफेस कवर कर लिया।
और इसी तरीके से पूरा मैंने इसके साइड्स और सरफेस पे रोजेट बना लिए पिंक और रेड कलर के, जो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे थे दिखने में और खाने में तो super soft super tasty cake बनके तैयार हुआ था। इसके अंदर जो हमने स्ट्रॉबेरी क्रश ऐड किया और जो व्हिपिंग क्रीम थी, बहुत ही बहुत यम्मी टेस्टी और एकदम डिलीशियस हमारा केक बन के रेडी हुआ था। मैंने यहाँ पे केक कट करके नहीं दिखाया क्योंकि मैंने अपने लव्ड वन के लिए ये केक गिफ्ट के लिए बनाया था, इसीलिए। बट दोस्तों ये इतना सुपर टेस्टी बना था केक, इसका कोई जवाब नहीं, बहुत ही यम्मी। जिसने भी खाया उसने बस मेरी तारीफ़ ही तारीफ़ की। तो आप भी ज़रूर बनाइए और अपने घर वालों को खिलाइए, बहुत ही इजी recipe है। और अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करके मेरे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बड़ी अच्छी recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye, stay safe and thank you lovely people.